जैश्री महाकाल एक बार फिर से आप सब का बहुत बहुत स्वागत अविनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार एकाउंटिंग गुरू में आज हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं मैनेजमेंट अकाउंटिंग और इस मैनेजमेंट अकाउंटिंग में हमारा जो पहला जानना होगा कि इस मैनेजमेंट अकाउंटिंग में हमको पढ़ना क्या-क्या है तो अगर हम मैनेजमेंट अकाउंटिंग की बात करें तो सबसे पहले तो आपको यह जानना होगा कि भीया अकाउंटिंग में क्या-क्या है तो देखो जब आप अकाउंटिंग की बात करते ह later accounting में आपने पढ़ा है कि accounting के तीन ब्रांच होते हैं कि कितने ब्रांच होते अपका coaching दूसरा होता है आपका a को तीसरा होता है और मैं सही कह रहा हüm क्या मैं सही कह रहा हूं बेटा जी तो मैंने आपसे कहा कि भाई management के तीन accounting के तीन portion होते हैं पहला क्या होता है finance दूसरा क्या होता है cost और तीसरा क्या होता है आपका management जब हम finance की बात करते हैं finance का क्या objective होता है in finance का objective यह होता है हमको इंड ओप THE YEAR नेट रिजल्ट पता करना होता है नेट रिजल्ट का मतलब या तो बिजनस में पराफिट हूआ होगा या तो बिजनस में पराइंट करने के लिए हमें किसका साहरा लेना पड़ता है financial accounting का सहारा लेना पड़ता है यानि आपके profit और loss को पता करने के लिए हमें financial accounting का क्या लेना होता है सहारा लेना पड़ता है फिर उसके बाद net result के साथ साथ बाबू आपको net position भी पता करनी होती है क्या पता करनी होती है net position अब ये net position कैसे पता चलेगा आप याद करो कि आप balance sheet बनाते थे balance sheet की सहायता से आपको क्या पता चल जाएगा net position पता चल जाएगा यानि कहने का सीधा सीधा मतलब यह है कि जब आप financial की बात करेंगे तो financial में ये दो main objective हैं पहला to find the result of the business और दूसरा क्या to find the net position of the business बताईए ये बात समझ में आ गई कि नह हम costing की बात करते हैं जब हम किसकी बात करते हैं costing की बात करते हैं तो Cost accounting का जो main objective है वो पहला क्या है कि sorry हम को cost find करनी है हम को kya find करनी है cost पता करनी है या हम ये भी कह सकते है that kadd cost and per unit cost Total cost and per यूनिट कॉस्ट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेस गुड्स एंड सर्विसेस यानि किसी ने अगर पूछा कि भई है जरा कॉस्ट अकाउंटिंग का अब्जेक्टिब क्या है तो आप यही कहोगे कि सर हमें टोटल कॉस्ट एंड पर यूनिट कॉस्ट पता करनी है किसकी जो हम प्रोडेक्ट क्या करते हैं बनाते हैं वही एक प्रोडेक्ट अगर आप माल लीजे एक घर बना रहे हैं तो घर अगर आप सिंगल कमरे की बात करोगे तो सिंगल कमरे का भी आपको दाम पता होना चाहिए अगर आप ओबर ओल घर की बात करोगे तो ओबर ओल घर भी आपको क्या होना चाहिए पता होना चाहिए कि नहीं पता होना चाहिए जैसे आप एक समोसे की दुकान पे गए तो आपने कहा भईया एक समोसा तो उसने आपको कहा दस रुपया आपने कहा सारा समोसा उसने कहा दस अजार तो उसको अगर ये नहीं पता होगा कि भैया एक समोसा बेच कर उसको कितना रुपया मिलेगा तो क्या वो कुल समोसा बेच कर आपको बता पाएगा कि कितना मिलेगा नहीं सर इसी वज़ा से हमें क्या पता करना होता है बाबू total cost of the product and क्या लिखा है per unit per unit मतलब एक इकाई भी अगर है तो उसकी भी हमें का पता होनी चाहिए costing पता होनी चाहिए ये बात समझ में आ गई आपको फिर उसके बाद अगर हम आगे बात करें तो ये तो हो गया पहला objective एक दूसरा objective है क्या और वो है आपका cost control यानि जब हमें लागत पता चल जाती है किसी भी product किसी भी goods की जब हमें क्या पता चल जाती है लागत पता चल जाती है cost पता चल जाती है तभी हम उस पे क्या करते हैं नियंत्रड करते हैं क्या आप करते हैं नियंत्रड करते हैं सीधी सी बात है जब तक आपको यह नहीं पता रहेगा कि यह समान कितने का मिल रहा है यह कितने का यह समान बिकेगा तब तक क्या आप उसमें उसके प्राइस को कम या ज्यादा कर सकते हैं क्या नहीं जैसे सपोस्स करो मैं आपको बताओं एक बार की बात है हमारे सुल्तानप से जादा से जादा 20 रुपया लगता है तो जो लोग एक्जाम सेंटर की बात कर रहे हैं हम आपके बसड़े पे आते थे क्योंकि दूर दूर से लोग आते आये थे उनको केनाई जाना था ओटो वाले बेटा सीधा जानते हो कितना रुपया ले रहे थे 200 रुपया ले रहे थे 500 रुपया ले रहे थे क्योंकि लोगों को पता नहीं था कि सर कितनी दूर है केनाई बसड़े से केनाई का जो जादा से जादा डिस्टेंस है 5 या 6 किलो मीटर का है तो 5 या 6 किलो मीटर का साला 200 रुपया दे रहे हैं लोग इसलिए दे रहे हैं क्योंक कर पाएंगे और यही इसके लिए आपको किसका सहारा लेना पड़ेगा साहरा लेना पड़े got बात समझ में आ गई की नहीं आ गई आप एक चीज और जान लीजेगा जो आपका financial accounting है यह जो आपका cost accounting है यह क्या करता है यह आपका internal accounting माफ करिएगा यह आपका क्या होता है external accounting होते हैं या आपके क्या होते हैं वेटा जी external accounting होते है external accounting का मतलब इनको आप outsider accounting भी कह सकते हो क्या कह सकते हैं हम इसे outsider accounting भी कह सकते हैं मतलब यह बाहर के लोगों को दिखाने के लिए किये जाते हैं अगर आपको पता हो तो जब आप लोग एक concept पढ़े होंगे User ऑफ accounting financial accounting में यह proportion है आपका user of accounting user of accounting में आपने पढ़ा होगा कि भी या दो तरीके के हमारे user होते थे एक होते थे हमारे internal user और एक होते थे हमारे क्या आपके external user रही है कुछ याद आया एक होते थे हमारे इंटर्नल यूजर और एक होते हमारे क्या एक्स्टर्नल यूजर इंटर्नल यूजर जिन्हें हम कहते थे ओनर इंटर्नल यूजर में कौन आते थे ओनर आ जाते थे मैनेजर आ जाते थे या management के लोग आ जाते थे इसके लोग आ जाते थे management के लोग आ जाते थे और external में आपके supplier आ गए, government आ गए, bank वाले आ गए तो ये external वाले हो गए तो आप ये जानिये कि जो financial accounting होता है या जो cost accounting होता है ये outsider accounting के साथ मतलब internal accounting भी होता है और आपका क्या होता है external accounting भी होता है यानि ये data बाहर भी circulate करेगा और ये data आपका क्या करेगा घर में भी circulate करेगा घर का मतलब business में भी circulate करेगा लेकिन, लेकिन, लेकिन जब आप management accounting की बात करते हो तो management accounting purely क्या होता है internal accounting होता है का होता है आपका internal accounting होता है internal accounting का मतलब ये है कि ये जो data बनाएगा ये जो data इसके पास है ये कभी भी बाहर के लोगों के साथ share नहीं करेगा कान से सुनियेगा internal accounting का मतलब कि जो data management accounting में रहेगा वो data कभी भी share नहीं किया जाएगा लेकिन cost accounting और financial accounting का डाटा बाहर भी शेयर किया जाता है बात क्लियर हो गया इतना बेटा अब देखिए इसी को लेकर हमने आपके लिए definition बनाई है इस definition को ज़र आप लोग देखिए के ध्यान से जो चीजे मैंने आपको समझाई है वही चीज आपको यहां पर मैंने लिखाई है देखिए क्या लिखा है कहता है कि financial accounting related to the recording classification and summarization in the terms of the money transaction जब हम financial accounting की बात करते हैं जब हम किसकी बात करते है financial accounting की बात करते हैं तो financial accounting में कितने point आ गए भाई तीन point आ गए पहला क्या था recording दूसरा क्या था classification तीसरा क्या था आपका summarization यानि कहने का मतलब यह है ध्यान से सुनिएगा कहने का मतलब यह है कि जब हम financial accounting करते हैं जब हम क्या करते हैं financial accounting करते हैं तो हमें क्या step follow करने पड़ते हैं recording दूसरा step हमारा क्या है classification रोट डाउन करेंगे से दूसरा क्या है आपका classification और तीसरा आपका क्या है summarization तीसरा क्या है भाई आपका summarization of financial data of financial data या financial transaction जहां से सुनिए जब आप financial transaction की बात करते हैं तो financial transaction का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा transaction जहां पर money की involvement हो जहां पर किसकी involvement हो money की involvement हो बात clear हो गई बेटा अब recording करने के लिए financial accounting में recording करने के लिए आप लोग किसका सहारा लेते थे आप लोग सहारा लेते थे जर्नल इंट्री का किसका लेते थे आप लोग जर्नल इंट्री का classification की बात करें तो classification के लिए आप लोग किसका सहारा लेते थे laser का सहरा लेते थे जब हम समराइजेशन की बात करते हैं तो समराइजेशन में आप सबसे पहले जाते थे किसके पास trial balance के पास जाते थे आप किसके पास जाते थे सबसे पहले trial balance के पास जाते थे देन उसके बाद आप किसके पास जाते थे final account के पास जाते थे final account के ब balance seat के पास चले जाते थे, यानि आप financial accounting में, आप financial accounting में, आप यही दो चीज find करने के लिए काम करते थे, net result और net position, net result और क्या आपका, net position, बात समझ में आ गई के नहीं आ गई, तो अब देखो मैं आपको basic से उठा रहा हूँ, मैं आपको management accounting अभी कुछ दिर बाद उठ समझाओंगा, लेकिन उससे पहले जो आपके basic terms है, financial और costing, इनको भी आपको जानना क्या है, आवश्यक है, बात clear हो गई, तो यह financial accounting समझ में आ गया आपको, अब हम थोड़ा बात कर ल related with the recording, classification, classification, classifying and summarizing the cost for determination of the cost of product and service, फिर कहता है, planning, controlling, reducing such cost and providing information to the management for the decision making, यानि यहाँ पर भी वही बाते हो रही है, जो आपकी finance में होती थी, बस अंतर क्या है, कि हम यहाँ पर profit और loss के लिए work करते थे, हम यहाँ पर किसके लिए work करते थे, profit और loss के लिए work करते थे, और यहाँ पर हम किसके लिए काम करेंगे, सिर्फ cost के लिए काम करेंगे, यानि वहाँ पर financial data record होता था, classify होता था, summarize होता था, यहाँ पर आपका cost data record हो रहा है classify हो रहा है समराइज हो रहा है इसलिए ताकि आप अपनी total cost को क्या कर सकें पता कर सकें क्या लिखा है determination of the cost of product and service determination of the cost of product and service and then उसके बाद आप planning controlling and reducing तीन चीजे सब्द क्या लिखा है planning controlling and reducing यानी plan करके उसको καंट्रोल करेंगे और control मतलब उसको फिर आट्ождения क्या कर देंगे आप रिड्यूस कर देंगे किसको सर कॉस्ट को इसको इसको कर देंगे कॉस्ट को कर देंगे बात समझ में आ गई की नहीं आ गई यही चीज मैंने यहां पर आपको बताई कि आप total cost पता करेंगे per unit cost पता करेंगे और फिर cost को क्या करेंगे control करेंगे बात clear हो गई अब जिसका तुम्हें था इंतजार वो घड़ी आ गई यानि management accounting management accounting की जब हम बात करते हैं तो management accounting को जानने से पहले आपको relation of management, relation of the financial and costing को जानना होगा ये देखिए जब आप relationship of the financial, management and costing की बात करते हैं इसका क्या मतलब होता है ध्यान से सुनिएगा जो financial का data होता है जो किसका data होता है बेटा? financial का data होता है या जो cost का data होता है वो बराबर होता है किसके management accounting के या आप ये भी कह सकते हो कि sir management accounting means financial accounting plus cost accounting यानी financial का data आपके पास आ गया, cost का data आपके पास आ गया, अब ये data transfer हो जाएगा किसके पास? management के पास चला जाएगा उस data का management करेगा क्या सर उस data का management करेगा सर यह सवाल अच्छा है तो उस data का management करेगा क्या यह सुन लीजे उस data का management इस्तमाल करेगा policy बनाने में उस data को management किसमें दिसीजन लेने में इसलिए ताकि आप future में future में क्या कर सके profit को और अच्छे से कमा सके और अच्छे से profit को क्या कर सके कमा सके एक जानिए बेटा जब भी भी कोई भी चीज की जाती है जब भी भी कोई चीज क्या होती है की जाती है तो उसको करने से पहले क्या हमें प्लानिंग करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए कोई काम करने से पहले क्या हमें planning करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए obviously करनी चाहिए क्योंकि बिना planning के आप काम करेंगे तो 99% chance है कि आप फेल हो जाएं जैसे आपको मैंने bike दे दी bike में full tanky full करा दी और मैंने कहा जहां मन कह जाओ जहां मन कह क्या करो जाओ अब आदा घंटा एक घंटा दो घंटा गाड़ी चलाने के बाद भी आप उभी आ जाएंगे यार जाएं तो जाएं कहां जाएं तो जाएं कहां लेकिन मैंने कहा बेटा आपको यहां से दिल्ली जाना है और bike से ही जाना है यानि आपको मैंने में एक चीज रहेगी कि साला दिल्ली जाना है अभी चलो दस मिनिट आराम करें अराम करें थोड़ा चाय पानी पीए और फिर बाइक स्टार्ट करके फिर पहुंच चलने कहां दिल्ली के लिए यानि जब आपको पहले से आपका गोल पता रहेगा तब आप उसको अच्छे से कर भी पाओगे और इसको करने के लिए सबसे पहले आपको किसकी साहरता लेनी पड़ेगी प्लानिंग की समझ में आ गया बेटा किसी ने पूछा की जरा बताईए फंसन एन अब्जेक्टिव ओफ मैनेजमेंट क्या है तो सबसे पहला फंसन यह है कि सर यह जो मैनेजमेंट होता यह बड़ा जाणफा होता है बड़ा मतलब किया होता है मतलब क्या होता है चतुर मतलब क्या चतुर अच्छे वाथ बताओ यार आपको we li amats वाला बिजनस है वह कौन चलाता है अब बताओ मुझे मुझे मolev को सम्भानि और अंसर दे रहें न तो आप यह जान लीजे कि 50% 50 क्या आप मान की चलिए 60 से 70 परसेंट आप गलत आंसर दे रहे हैं कारण क्या है कि अमबानी फैमिली एक बात बताओ बड़े-बड़े MBA को बड़े-बड़े Chartered Accountant को बड़े-बड़े Business Assistant को जो Reliance इस फैमिली है वो 2-2 करोड 5-5 करोड में hire कर रही है करती है कि नहीं करती है किसलिए करती है ताकि company को अब बताओ चला कौन रहा है मंबानी फैमिली या वह जो management में बैठे लोग है जो management में क्या है बैठे लोग है क्योंकि उनको अच्छे से पता है कि आने वाले समय क्या है उनको अच्छे से पता है कि आने वाले समय में क्या requirement क्या ज़रूरत हो सकती अगर आपको यादो कल आपके प्राइम मिनिस्टर ने राज्य सवा में बड़ी अच्छी बात कही अगर आप सुनेंगे तो यहाँ पे यूटूब पे मिल जाएगा उन्होंने कहा है कि जब हम तीसरी बार आएंगे सरकार में तो हम भारत को तीसरी बड़ी अर्थवे उस्थ बनाएंगे लोगों को घर घर पे वो पाइप वाला जो नल है पानी वो आला सप्लाई करवाएंगे सभी लोगों को मुफ्त में इलाज करवाएंगे मुफ्त मतलब सस्ता इलाज करवाएंगे 90% से 80% दवाईयां सस्ती में मिलेगी यानि उन्होंने अभी देखो election हुआ नह ही है लेकिन पहले से क्या कर रखी है planning पहले से क्या कर रखी है planning और जब आप planning करोगे तभी आप काम करोगे यानि जब आप goal determine करोगे तभी आप उसके according क्या करोगे बेटा काम करोगे और फिर अगला point है आपका coordinating सर यह coordinating क्या है देखिए coordinating का मतलब क्या होता है कि जैसे माल लीजे आपके सामने पांच resources है जब बेटा ध्यान से सुनिएगा यह resources सब दुमें बार-बार इस्तमाल करूँगा resources resources पांच तरीके के हैं पहला क्या है man दूसरा क्या है material तीसरा क्या है man power चौथा क्या है machinery और फिर आपका क्या है money man power और मैंने की है material हो गया man power हो गया machinery हो गया money हो गया और मान के चलिए method का हो गया method पांच एम method man power material machinery और क्या आपका money यह जो पांच सब्द मैंने लिखे हैं इन्हें आप 5 M भी कहते हैं क्या कहते हैं विटा जी 5 M कहते हैं इनके बिना कोई भी business survive ही नहीं कर सकता ना तो वो survive कर पाएगा ना वो growth कर पाएगा खतम तो होई जाएगा अगर कोई एक भी आप निकाल ले गए तो पहला क्या है method इसको बाद में देखेंगे सबसे पहले देखो material कोई भी product बनाते हो आप कोई भी service अगर आप देते हो तो उसके लिए आपको material क्या ओशकता है कि नहीं है पताईए जरा उसके लिए आपको material क्या हो सकता है कि नहीं है सर 100% material क्या हो सकता है जब आप material की बात करते हो जब आप किसकी बात करते हो बेटा material की बात करते हो तो material में आपके सामने तीन तरीके के material आते हैं एक आता है आपका क्या raw material एक आता है क्या आपका WIP और एक आता है प्रोडेक्ट बन पाएगा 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 नहीं बन पाएगा प्रोडेक्ट बन पाएगा प्रोडेक्ट बन पाएगा अब दूसरा step क्या है आपका manpower मतलब क्या आपका labor अच्छा बात बताईए आपके घर में सारी सुक्सुभिधा है घर पे सब कुछ है जैसे क्या होता है कभी कभी कि माल लीजे मेरे घर पे मेरी माता जी और मेरी धरम-पत्नी तिन लोग रहते हैं माता जी और धरम-पत्नी ल मेरे घर पे सब कुछ समान रखा है जारा बताओ क्या मैं कुछ खा पाऊंगा मुझे बिस्कृट से गुजारा करना पड़ेगा यानि क्यूं क्यूंकि सर मटेरियल होने के बाद भी अगर मेरे पास manpower नहीं है तो वो चीज बनेगी तो बनेगी कैसे वो चीज बनेगी तो ही कैसे बात समझ में आ गई तो manpower भी होना क्या है आवश्यक है उसके लिए अगला पॉइंट क्या엔 फइसमालू मैं पावर ना हो चलो मसीनरी से काम चला लो मसीन से काम चला लो अरे मसीन चला लो लेकिन माल लो electricity ना हो तो कौन सी मसीन चलेगी और मसीन है भी electricity है भी लेकिन चलाना ही ना आता हो तो ये तो वही बात हो गई मेरे पास four willar है लेकिन मुझे पता ही नहीं साला गेर आगे लगता पीछे लगता है, क्या फाइदा यार ऐसी मसीन का, तहीं गे नहीं है, और फिर एक point और है, इनको जरा बताओ मुझे, ये जो तीनों point है, क्या ये बिना इसके आप आएंगे, क्या ये इसके बिना आप आएंगे, नहीं सरे, तो ये भी होना क्या है आपके लिए, आवश्यक ह और फिर उसके बाद last एक point और रहे गया, जिसका नाम क्या है, method, और method का एक और point है, method को हम लोग motivation भी कहते हैं, क्या कहते हैं, motivation, बहुत कमाल की चीज है ये, motivation, प्रेड़ा जिसे कहते हैं, क्या बिना किसी motivation के कोई काम किया जाता है, एक example, जैसे माल लीजे कि आपको सुबा चार बजे ट्रेन पकड़नी है, तो आप अगर दस बजे हर दिन उठते हो न, यकीन मानना जिस दिन आपको चार बजे सुबा ट्रेन पकड़नी होगी, उस दिन आप तीने बजे उठ जाएंगे, या ये भी चांस है कि आपको निदिये ना आए रात भर, क्यूंकि अंदर मोटिवेशन यानि आग जल रही है सर, आग क्या हो रही है, जल रही है सर, बात समझ में आ गई आपको, तो इन तीनों के लिए आपको चारों के लिए आपको सबसे यादा किसकी ओशक्ता है, मनी की, और इसी के बीच में जो प्रॉपर आप ताल मेल बैठा दें, मैन, मनी, मटेरियल, मोटिवेशन, मसीनरी, अगर इन सब में अगर आप प्रॉपर क्या बता बैठा रहे हैं, ताल मेल, तो उसी ताल मेल का नाम क्या है आपका, कॉडिनेटिंग, मतलब एक दूसरे का साथ, जैसे सरकार क्या कहते है, सब का साथ, सब का भी कास, ये कॉडिनेशन से उ जाड रहे हो, कपड़ा भी पहन रहे हो, तो उसमें भी मैनेजमेंट है, अब आप कहोगे, सर क्या बात कर रहे है, बाल जाडने में कैसे मैनेजमेंट, कपड़ा पहिनने में कैसे मैनेजमेंट, बताएं, जैसे, आप हर दिन एक ही साइड में बाल जाडते हो, एक काम करो, ह एक काम करो आज से उपर पहनना सुरू करो जो शर्ट आप उपर पहनते उसको नीचे पहनना सुरू करो बताओ क्या अच्छे लगोगे नहीं इसका मतलब की management है की नहीं है management का मतलब to manage each and everything management means to manage each and everything और on benefit अपने lab के लिए हम उसको manage करते हैं वही हमारा क्या कहलाता है management कहलाता है बात clear हो गई बेटा और फिर उसके बाद इनकी हमें क्या करनी है जब हम इनके बीच में तालमेल बैठा देंगे तो क्या एकका बार तालमेल बैठाएंगे की हर बार तालमेल बैठाएंगे हर बार बैठाएंगे तो हर बार ताल मेल बैठाने के लिए हमें इनके उपर कंट्रोल होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बताइए जरा हमें इनके उपर कंट्रोल होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए क्या बिना कंट्रोल के काम बनेगा आंसर है नहीं तो यह तीन पॉइंट समझ में आ गए आपको प्लानिंग कोडिनेशन कंट्रोलिंग और फिल लास्ट एक और पॉइंट है जिसका नाम क्या है आपका कॉम्णीकेशन अरे भीया कॉम्णीकेशन आपको मैंने बताया कि जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग है वो इंटर्नल अकाउंटिंग है जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग है वो क्या है आपकी इंटर्नल अकाउंटिंग है इसका सीधा मतलब यह है बेटा कि आपको जो डाटा सेयर करना है वो किसके साथ शेयर करना है बी ओडी के साथ share करना है यानि कहने का सीधा सीधा मतलब है कि इनके बीच में आपको क्या बनाना पड़ेगा ताल मेल बनाना पड़ेगा अब जब आप BOD या मैनेजमेंट की बात करते हैं तो आपको पता होगा कि जब हम label of management पढ़ते थे क्या पढ़ते थे हम label of management पढ़ते थे तो label of management में हमारे तीन label होते थे क्या होते थे भई एक होता था टॉप एक होता था क्या middle और एक होता था आपका क्या low तो जड़ा बताईए इन तीनों के बीच में क्या हमें communication इस्टाबलिस करना पड़ेगा कि नहीं स्टाब्लिस करना पड़ेगा इन तीनों के बीच में हमें स्टाब्लिस करना पड़ेगा ना बेटा जी बात क्लियर हो गई इतनी चलिए फिर आगे बढ़ते हैं फिर उसके बाद अगला अगला फंसन क्या है अगला फंसन है आपका financial analysis and interpreting यह सब्द बड़ा ध्यान से समझिएगा सब्द क्या लिखा है financial analysis financial analysis देखो एक चीज जानो बेटा हम जो भी काम करने जाते हैं यह जो भी काम भविश्य में करेंगे उसके लिए क्या आपको अपना pocket चेक करना पड़ेगा कि ने चेक करना पड़ेगा financial analysis का मतलब होता है check your pocket यह मैं अपनी सब्द में बोल रहा हूँ वैसे आपकी किताबों में तो बड़ी खतरनाक definition दी गई है लेकिन मैं सिर्फ एक सब्द कहता हूँ कि वह यह चेक और पॉकिट अब check your pocket का मतलब या तो आपना cash balance चेक करो या bank balance चेक करो या market security चेक करो या जो भी आपके source of fund है उनको आप check करो क्योंकि अगर आपने इसको check नहीं किया जैसे suppose करो कि आपकी जेब में 10 रुपया है और आप पहुँच गए ओड़ी खरीदने तरह बताओ मजा आएगा कि नहीं आएगा बहुत मजा आएगा सिर्फ वहां पे आप time pass करोगे वहां पे सिर्फ क्या करोगे आप time pass करोगे लेकिन सोचो अगर आपकी जेब में 10-20 करोड रुपय रखा हो आप ओड़ी क्या Mercedes जाओ खरीद लो आप Lamborghini जाके खरीद लो क्यों क्योंकि आपके पास financial ability है आप फिर वहां पे जाके मजाक नहीं वहां पर हमारी जेब में नहीं होता था इसलिई थम आप यख़ जाके खाते थे और सोचो कर आपकी जेब में पैसा हो तो क्या आप जाओगे फिर आप नहीं जाओगे फिर तो गए छोड़ो यार होटल पे चलेंगे यानि आप वहां पे अपनी financial ability चेक करते हो फिर आप जाके पड़ोसी की घर पे जाके खाना खाते हो ठीक है आगे बढ़ेंगे इंटर प्रेटेंग का मतलब होता है रिजल्ट पता करना यानि जब हम अपनी जेब चेक कर लेते हैं तभी तो हमको पता चल जाता है ना कि हमारे पास है या नहीं है हम यह काम कर लेंगे कि नहीं कर लेंगे जैसे मैंने आप से कहा कि भाईया इसके बिना मनी का मतलब ही होता ह है financial ability को चेक करना मनी का मतलब क्या होता है आपका financial ability को चेक करना बात clear हो गई बढ़ेंगे फिर अगला point है आपका qualitative information बहुत important है यह point ध्यान से सुनिएगा qualitative information यानि quality information आप यह भी कह सकते हो quality क्या बोला मैंने quality सब्द क्या होता है quality का मतलब होता गुड गुड मतलब यह मत सोच ले ना खाने वाला गुड मतलब खूबी जैसे जब हम financial accounting की बात करते थे तो वहां पर यह कहा जाता था कि जो भी आप data record करेंगे जो भी आप data क्या करेंगे record करेंगे वह किस terms में करेंगे money में करेंगे cost accounting के अगर हम बात करते थे cost accounting में भी जो हम data record करेंगे वह किस में करेंगे money में करेंगे लेकिन management कहता है कि भाया हम data पैसे में नहीं record करेंगे हम data quality के आधार पर record करेंगे यानि कहने का मतलब है कि हम किस employee को किस employee की वज़ा से business में profit हो रहा है इसके बारे में देखेंगे मतलब तभी तो promotion करेंगे तभी तो क्या करेंगे promotion करेंगे एक कल मैं एक movie देख रहा था आप लोगों एक snacks का नाम सुना होगा चीतो अभी सुना है नहीं सुना है अपना western country में यह बहुत famous है चीतो चीतो की कहानी क्या थी मैं आपको बताओं आप लोग पढ़ना गूगल पे चीतो को बनाने वाला जानते हो कौन था चीतो को बनाने वाला office में काम करने वाला एक सफाई करने वाला व्यक्ति एक ब्रांड को लेकर पहुंचा ब्रांड का मतलब एक प्रोजेक्ट को लेकर वो पहुंचा आप ऐसे जाने हैं जैसे हमें किसी बड़े आदमी के पास अगर जाना है सीदी सी बात है हमें उससे बहुत सोच समझ के बात करनी होगी एक कमपनी जिसका नाम था नाम नहीं आदा रहा मुझे ठीक आप पढ़ना इसके बारे में तो हुआ क्या था कि जब उससे अपने लोगों से कहा कि आप लोग कोई भी प्रोजेक्ट लेकर आओ उस पर काम करेंगे तो जो सफाई करने वाले भाईया थे उनके दिमाग में क्योंकि मैक्सिकन थे वह उनके दिमाग में मसाला वसाला जादा था उन्होंने का सार यह जो आप चिप्स बेच रहे ह है यह बड़ा फीका-फीका雅 लग रहा है लाम मसाला भेजीं जैसे कुरकुर में खा एखाईए आप यह अंकल चिप्स अगर आपको को अंगर कंड़ क्व्षब्स और कुरकुरे सब्से यह आओ पसंद करेंगे और कंड ज्दा पसंद करेंगी,,, मसाला है तो यह प्रोजेक्ट वो लेकर गए और जब यह प्रोजेक्ट लेकर गए आप यकीन मानना कम्पनी जो लॉस में जा रही थी वह एक चार-पाँच महीने के बाद किसमें आ गई प्रॉफिट में आ गई यानि सीधी सी बात है अब क्या उस व्यक्ति को सिर्फ सफाई कर्मी ही रखा जाएगा कि आगे भी बढ़ाया जाएगा उसको डारेक्ट मैनेजिंग डारेक्टर बना दिया गया डारेक्ट उसको क्या बना दिया गया मैनेजिंग डारेक्टर बना दिया गया यह भी आप और लास्ट पॉइंट है क्योंकि जब आपके पास qualitative information रहता है तो ही आप decision ले पाते हैं कि सर किसको बढ़ाना है किसको हटाना है या किसको सही करना है क्या करना है वो सब किसका part हो जाता है आपके decision making का part हो जाता है बताइए इतनी बाते समझ में आ गई तो किसी ने पूछा function of function या objective of management क्या है तो आप सबसे पहले नाम किसका देंगे planning का फिर किसका नाम देंगे coordinating का फिर किसका नाम देंगे controlling का फिर किसका नाम देंगे communication का फिर financial analysis and interpretation फिर qualitative information और फिर last क्या है आपका decision making बताइए concept clear हो गया कि नहीं clear हो गया कोई समस्या तो नहीं relationship के लिए ये diagram आपको बना लेना है relationship के लिए क्या करना है ये diagram बना लेना है और फिर उसके बाद आपको शुरुवात में एक चीज और लिखनी है ये जितनी चीजे मैंने आपको यहां पर लिखाई है ये सारी चीजे आपको क्या कर लेनी है लिख लेनी है बात समझ में आ यह कुछ और पॉइंट देख लेते हैं कुछ और पॉइंट देख लेते हैं जैसे अगर आप management accounting की बात करते हैं तो management accounting क्या होता है देखिए लिखा क्या है कि management accounting यानि management accounting काम किस पे करता है management accounting काम करता है कि आज से बहतर वाली नीती पे काम करता है ध्यान से सुनियेगा management accounting किस पर काम करता है बेटा आज से बहतर आज से क्या बहतर या आप ये भी कह सकते हो कल और आज से बहतर ये आप जानिए तो पीधी सी बात है एक बात बताओ जैसे आप लोग अभी 19-20 साल के होंगे या मैं कहता हूँ 17-19-18 या 17 से लेके 20 साल के अंदर अंदर होंगे सारे हैं वो सकता है कोई एक दू साल जादा हूँ आज से 10 साल के बाद जब आप लोग 30 साल के होंगे तो क्या जिस पूजीशन में आप हैं जिस financial crisis को आज आप जहल रहे हैं क्या उसी financial crisis को आप 30 साल में भी जहलेंगे अच्छा लगेगा आज आपको घर से 4000-5000 आ रहा है जब आप 30 साल के हो जाएंगे तो आप लेना पसंद करेंगे या देना पसंद करेंगे या अपफिसली सर देंगे अपने घरवालों को यानि आप जब अच्छे से काम करते हैं efficient जब आप क्या करते हैं अच्छे से काम करते हैं तो उसका result भी क्या आता है बेटा अच्छा ही तो आता है तो जो management होता है वो काम करता है कैसे जो उसका predetermined objective है जो business का objective है उस objective को पूरा करने के लिए वो हर समय क्या करता रहता है काम करता रहता है अच्छे से ताकि जो losses है वो कम हो सके और जो profit है वो automatic क्या हो सके जादा हो सके भाई अगर loss कम हो गया तो profit भी automatic क्या हो जाएगा जादा हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा तो मज में आ गया वेटा अगला point क्या है कि जो management है वो help करता है किसमे problem को identify करने में और problem को क्या करने में solve करने में और साथ ही साथ समय समय पे evaluate भी करना है समय समय पे क्या करना है evaluate करना evaluate का मतलब क्या होता है कि समय समय पे ये पता करना कि ये controlling जो है वो सही चल रही है कि नहीं चल रही है भई आपके सामने जब तक प्रॉब्लम नहीं आएगी तब तक क्या आप solution खो जाएंगे एक बात बताईए मान लीजे आप कमरे में अकेले बैठे हैं तो क्या आप किसी से बात करेंगे जब कोई है नहीं तो बतियाएंगे किस से सर और जब नहीं बतियाते तो Instagram आईसे ही से करते रहते हैं लेकिन अगर आपके बगल में कोई आग बैठ जाए वो आपसे बतियाने लगे तो आप भी बतियाएंगे न यानि अगर आपके सामने प्रॉब्लम आएगी तभी तो उसका solution आएगा यानि जब cost data financial data हमारे पास आएगा तभी तो management काम करेगा जब उसके पास cost data financial data आया ही नहीं तो काम कैसे करेगा जब उसके पास कोई भी planning का डाटा नहीं आया जब organizing का डाटा नहीं आया coordination का डाटा नहीं आया controlling का डाटा नहीं आया evaluation का डाटा नहीं आया तो काम कैसे करेगा भाई इभी तो देखो आप प्रॉबलम लाओ thereahi to भावर लॉव तो सलूशन काऊगे एक बात बताओ आपको माल लीजिये आप एकदम सही है आपको कुछ नहीं प्रॉब्लम है डॉकटर के पास जाओगे आप डॉक्टर के पास जाके पूछो डॉक्टर कहेगा हां बताओ बस सर आये थे ऐसे मिलने के लिए वह भी कहेगा पागल आदमी सही है कि नहीं है जैसे आपके घर माल लीजे रात भार लाइट आ रही है गर्मियों के दिन में लाइट आ रही है रात के 12 बज़े फोन करोगे वहां पर आपके सब सब सेंटर क्या परो अब यहां बीना प्रॉब्लम आप प्रॉब्लम आप रिस्पोंश करते हैं बताइगा यह समझ में आ गई की नहीं आ गई ठीक है चलिए कुछ और पॉइंट देख लेते हैं अगला पॉइंट है आपका देखेंगे जरा यहां पर कि जो management accounting है क्या लिखा है कि management accounting is a concern with the accounting information that useful to the management यानि हम ऐसे काम करेंगे ताकि management को वो information क्या मिले helpful रहे और लास्ट पॉइंट द्यान दीजेगा कि management accounting is the क्या सब्द लिखा है integral integral का मतलब क्या internal और internal इसलिए ताकि यह काम करता है किस पे identifying फिर क्या लिखा है presenting फिर क्या लिखा है interpreting information और use किया जाता है किसमे formulate सब्द क्या लिखा है strategy यह strategy क्या होती है सर इस्टाटेजी का मतलब होता है run niti किसी भी युद्ध को जीतने के लिए पहले राजा महराजा क्या बनाते थे युद्ध नीती बनाते थे चक्रिवीव बनाते थे तो चक्रिवीव वो तो संस्कृत वर्ड है इंग्लिस वर्ड क्या है strategy इंग्लिस वर्ड क्या है strategy अगर आपने महाभारत सुनी या पढ़ी होगी तो आपने भी देखा होगा कि अभी मन्यू को मारने के लिए चक्रिवीव बनाया गया था अभी मन्यू को ये पता था कि सर जाना कैसे है ये नहीं पता था कि आना कैसे है तो चो अगर उसको जाना आना दोनों पता होता तो हमको लगता उसी दिन महाभारत खतम हो जाती यानि इस strategy उसको सिर्फ जाने की थी आने की नहीं थी उसकी उसने कहा भी था सर मालिक कृष्णे से उसने कहा भी था कि मालिक में चला जाओंगा लेकिन आउंगा कैसे यह नहीं पता और कृष्णे को भी पता था ठीक है फिर उसके बाद strategy जब बन जाएगी तो फिर क्या किया जाएगा planning and controlling decision making the optimize to use of the resources in the safeguard assets ठीक है बेटा जी इतना बात समझ में आ गया चलो फिर आज के लिए हम लोग यहीं पर अपनी class को क्या करते हैं bind up करते हैं next class में हम क्या क्या पढ़ेंगे यह देख लेते हैं next class में हम बात करेंगे feature of management accounting की feature of management accounting के साथ साथ हम बात करेंगे कुछ और branches यह तो already हमारा हो चुका है branch of accounting हमने बता दिया आपको ना starting में cost accounting management accounting यह आप लोग क्या कर लेंगे note down कर लेंगे फिर उसके बाद और क्या बात करेंगे और फिर बात करेंगे आपका difference between the management accounting and financial accounting फिर difference between the cost accounting and management accounting इन सब के difference को हम लोग क्या करेंगे one by one देखेंगे लेकिन आज नहीं देखेंगे next class में देखेंगे तो आज की class कैसी लगी इसके बारे में आप लोग जरूर अपना comment दीजे जरूर feedback दीजे अगर आप हमारी class को join करना चाहते हैं तो नीचे दिएगे नंबर पर आप हमें call कर सकते हैं बाकि आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखे मुझे इजाज़त दीजे जय महादियो